नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ हमारी सिंधी स्पेशल सेल भाजी। अब ये भिंडी, टिंडे, आलू, बैंगन, इन सभी को मिलाकर बनाई जाती है। वैसे इसे कढ़ाई में बनाया जाता है, पर आज हम कुकर में बनाएंगे। देखो, उसके लिए चार बैंगन, चार टिंडे, चार प्याज, चार हरे वाले बैंगन, 250 ग्राम भिंडी, चार कच्चे आलू को बीच से काट लिया, बैंगन में भी कट लगा लिए, टिंडों में भी, प्याज में भी, और सेजन की फली मैंने 100 ग्राम ली है। इन सभी को अच्छे से पानी से धोकर अच्छे से वॉश करके प्लेट में इस तरह से रख दिया है। तीन टमाटर, दो प्याज और चार हरी मिर्ची, सभी को काट कर अच्छे से पानी से वॉश करके मिक्सर में डालकर आपको पीस लेना है। गैस को ऑन करके मैंने यहाँ पर pressure cooker रख दिया है। दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे, जैसे गर्म हो जाए आधी चम्मच जीरा और जो हमने ये प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची को पीस के रखा था वो एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन की पेस्ट, और इसे हमें अच्छे से भूनना है। लगभग दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही हमें भूनना है। उसके बाद चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद के अनुसार। फिर भी नमक और मसाले आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मसालों को अच्छे से लगभग दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से पकाना है, जब तक मसाले तेल छोड़ दे तब तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लगभग दो से तीन मिनट हो गए और आप देखिए कितने मसाले बढ़िया से पक गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो चटनी है ना प्लेट में हम थोड़ी सी निकाल लेंगे और बाकी बची हुई चटनी हम कुकर में ही रखेंगे। गैस की आंच को बिल्कुल धीमी कर लेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम कर लेना। और अब इसके अंदर देखो मैंने ना बड़े बड़े चार आलू लिए थे, जिसे छील कर बीच से काट लिया है। सौ ग्राम सेजन की फली को छील कर काटा है। चार प्याज, चार टिंडे, दोनों को छील कर पानी से अच्छे से वॉश करके चार कट लगाने हैं, आधे तक ही लगाना, पूरा नहीं, नहीं तो ये कट हो जाएंगे पूरे। अब देखो इन सभी चीज़ों को ये चटनी में डालकर अच्छे से आपको मिला लेना है और धीमी आंच पर इसे पकने देना है। अब देखो खुला ही पकने देना, ढकना मत। और जब तक यहाँ पर देखो ये जो दो कलर के बैंगन हैं, दो तरह के बैंगन, वो मैंने ले लिए। दोनों में जो हमने वो प्लेट में थोड़ी सी चटनी निकाल के रखी थी ना, दोनों जहाँ पर अपने कट लगा अच्छे से भर दो। और ये जो भिंडी है ना, ये भिंडी को भी पानी से अच्छे से वॉश करके साफ़ कपड़े से पोंछ कर इसके अंदर भी मैंने चटनी भर दी है। धीमी आंच पर ये सारी सब्जियां पकी रही थी, चटनी भी भर दी है। तो ये जो बाकी बची हुई सब्जियां हैं, देखो दोनों तरीके के बैंगन और भिंडी, ये भी मैंने डाल दिया है और अच्छे से मिला लिया है। देखो इस तरह से मिलाने के बाद ना अब इसके अंदर हम डालेंगे सिर्फ एक कप पानी। हाँ जी, आपने सही सुना। देखो भले ही इतनी सारी सब्जियां पर एक कप पानी ही डालना है, धनिया के पत्ते डाल देने हैं और इसे दो से तीन सीटी यानी कि दो से तीन विसल आने तक पकाना है। जैसे ही पक जाए गैस को बंद करके इसका पूरा प्रेशर निकालने देना, उसके बाद ही ढक्कन को खोलना। मज़ेदार सी सब्जी बनकर तैयार है। इसे ऐसे ही खाने में आपको इतना मज़ा आ जाएगा, या फिर आप गर्मा गर्म रोटी के साथ ले सकते हैं या चावल के साथ, आपको बहुत बढ़िया मज़ा आएगा। ट्राई करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.